नमस्कार, विदेश की खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने रविवार को भारतीय समय अनुसार साढ़े सात बजे चार एस्ट्रोनॉट इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजे। यह मिशन स्पेसएक्स के क्रू ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट के जरिए पूरा किया जाएगा। क्रू ड्रैगन की यह पहली ऑपरेशनल उड़ान है। स्पेस स्टेशन जाने वाले अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री माइकल हॉपकिंस, विक्टर ग्लोवर और शैनन वॉकर हैं। उनके साथ जापान के सोइची नोगुची फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से रवाना हुए। ये सभी स्पेस स्टेशन में दो रूसी और एक अमेरिकी एस्ट्रोनॉट को ज्वाइन करेंगे और वहां छह महीने तक रहेंगे। अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट कमला हैरिस के पति डग एमहाफ पत्नी की मदद के लिए नौकरी छोड़ने जा रहे हैं। उन्हें अमेरिकी मीडिया में सेकंड जेंटलमैन कहा जा रहा है। एमहाफ यहूदी मूल के हैं और पेशे से वकील हैं। हालांकि अगस्त में जब कमला को वाइस प्रेसिडेंट कैंडिडेट घोषित किया गया था, उसके कुछ दिन बाद ही डग ने छुट्टी ली थी। कैंपेन के दौरान भी वे काफी एक्टिव नजर आए। हाल ही में डेमोक्रेट पार्टी ने जब चुनाव जीता तो बाइडेन और कमला हैरिस के साथ एमहाफ भी नजर आए थे। बीस जनवरी को जो बाइडेन राष्ट्रपति बनेंगे और हैरिस उपराष्ट्रपति। इस्लामिक देश यमन में पहला महिला कैफे शुरू हुआ है। यहाँ सिर्फ महिलाएं ही आ सकेंगी और फुर्सत के पल बिता सकेंगी। इसे खोलने वाली उम्म फैराज बताती हैं कि वह अपने काम के जरिए महिलाओं के लिए बिजनेस के मायने बदलना चाहती हैं। वह कहती हैं, महिलाओं के लिए यमन में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां वे आराम से बैठकर अपना वक्त बिता सकें। मैंने यह कैफे यमन के रूढ़िवादी लोगों के खिलाफ जाकर शुरू किया है। यहाँ के कुछ लोग मेरे इस काम से बिल्कुल खुश नहीं हैं, उन्हें ये अजीब लगता है। मैं यह भी जानती हूँ कि हर नए काम को लेकर लोगों की अलग-अलग राय होती है।
होटल गौरीशी भोपाल शहर के बीचों बीच स्थित ठहरने की सर्व सुविधा युक्त जगह है। Room available in affordable prices.
Our facilities free WiFi, AC, TV, parking, security, full sanitized room, toiletry kit.
Lift. Hotel Gaurishi, hall number eight, Chittor complex, MP Nagar, zone one, Bhopal. Phone number seven eight nine eight one two eight six two zero.
दुनिया भर में कोरोना वायरस का प्रकोप जारी है। यूरोपीय देशों में कोरोना की दूसरी लहर चल रही है, जिसके चलते वहां दोबारा लॉकडाउन लगाया जा रहा है। इस बीच एक वैक्सीन निर्माता ने रविवार को कहा कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो फाइजर और बायोएनटेक द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन इस साल के अंत या फिर अगले साल की शुरुआत में इस्तेमाल के लिए तैयार हो जाएगी। अग्रणी दवा कंपनी फाइजर और बायोएनटेक द्वारा विकसित किए जा रहे नए कोविड टीके को सब कुछ ठीक होने पर इस साल के अंत में या अगले साल की शुरुआत में उपलब्ध कराना शुरू कर दिया जाएगा। इसके निर्माताओं में से एक ने रविवार को यह जानकारी दी।
आठ साल की लंबी बातचीत और विचार विमर्श के बाद चीन समेत आसियान के सदस्य देशों ने रविवार को दुनिया के सबसे बड़े मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए। एशिया में कई देशों को उम्मीद है कि इस समझौते से कोरोना महामारी की मार से तेजी से उबरने में मदद मिलेगी। क्षेत्रीय समग्र आर्थिक भागीदारी पर दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन के वार्षिक शिखर सम्मेलन के इतर वर्चुअल तरीके से हस्ताक्षर किए गए। आसियान के 10 देशों के अलावा चीन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जापान और दक्षिण कोरिया शामिल है। दुनिया में रविवार को कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा पाँच करोड़ चवालीस लाख पार कर गया, जबकि मृतकों की संख्या भी तेरह लाख बीस हजार से ज्यादा हो गई। संक्रमण की चपेट में आए तीन करोड़ उन्यासी लोग ठीक भी हुए हैं। विश्व में एक करोड़ पचास लाख सक्रिय मामले हैं, जिनमें अंठानवे हजार दो सौ नौ लोगों की स्थिति बेहद गंभीर है। इस बीच अमेरिका में नए मामले रोजाना रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। देश में शुक्रवार को एक लाख सत्तासी हजार नए मामले सामने आए, जो एक दिन में सबसे ज्यादा है। रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते से भी ज्यादा समय से अमेरिका में रोजाना एक लाख से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों की जान भी गई है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पहली बार रविवार को बेमन से अपने डेमोक्रेटिक प्रतिद्वंदी जो बाइडेन की जीत की बात कबूल करते दिखे, लेकिन उन्होंने संकेत दिया कि वह झुकेंगे नहीं और चुनाव परिणाम में गड़बड़ियों को चुनौती देने की कोशिश कर जारी रखेंगे। राष्ट्रपति की यह घोषणा ऐसे समय में सामने आई है जब वह और उनका प्रशासन लगातार बिना सबूत के डेमोक्रेटों पर चुनावी गड़बड़ी का आरोप लगा रहा है। ट्रंप ने ट्वीट किया, वह जीत गए क्योंकि चुनाव में धांधली हुई, किसी पर्यवेक्षक को अनुमति नहीं दी गई। एक धुर वामपंथी निजी स्वामित्व वाली कंपनी डोमिनियन को मतों को सारणीबद्ध करने का काम दिया गया, जिसकी साख खराब है और घटिया उपकरणों से यह काम किया गया, जो टेक्सास चुनाव के लिए भी सही साबित नहीं हुए थे। मिस्र का सीवा ना खलिस्तान, जो राजधानी काहिरा से 560 किलोमीटर दूर स्थित है, सीवा में बर्बर जाति के करीब तैंतीस हजार लोग रहते हैं। यहाँ ज्यादातर घर मिट्टी के बने हैं। सीवा पूरी तरह पर्यटन पर निर्भर है। पिछले कुछ सालों में मिट्टी के घरों में कमी आई तो यहाँ का टूरिज्म भी गिरने लगा। कोरोना काल में लोग और परेशान हो गए, लेकिन जैसे देश दुनिया नॉर्मल हुई तो यहाँ के लोगों ने मिट्टी के घर, किले और भूल भुलैया बनाना शुरू कर दिया ताकि पर्यटक यहाँ आना शुरू कर दे। पर्यटन निदेशक मेहदी अल होफ्ती ने बताया कि ये घर मिट्टी, नमक और चट्टान के मिश्रण से बनते हैं। यह गर्मी में काफी ठंडे होते हैं, इस कारण यहाँ घर पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए EMSTV के साथ। नमस्कार।